ऊना में पत्रकारों को संबोधित करते हुए भाजपा प्रवक्ता रामकुमार ने कहा कि नेता प्रतिपक्ष द्वारा राहुल प्रियंका से भाजपा में घबराहट की बात करना भाजपा के पन्ना प्रमुख सम्मेलन में उमड़ी भीड़ की छटपटाहट है। उन्होंने कहा कि कांग्रेसी खुद ही राहुल गांधी को अपना लीडर मानने को तैयार नहीं है। रही बात प्रियंका वाड्रा की तो वे अब नई नहीं आई हैं। पिछले चुनावों में भी प्रियंका वाड्रा ने कैंपेनिंग की थी, लेकिन नरेंद्र मोदी की लहर के आगे वो कहीं ठहर नहीं पाई। रामकुमार ने कहा कि जिस प्रकार पन्ना प्रमुख सम्मेलन में जनता का हजूम आया है, उससे साफ हो जाता है कि हमीरपुर संसदीय क्षेत्र की सीट भाजपा की झोली में आएगी। उन्होंने कहा कि अभी तक तो सिर्फ पन्ना प्रमुख ही सम्मेलन में आए थे, जब पन्ने के 30-30 लोग साथ जुड़ेंगे तो कांग्रेस का पूरी तरह सफाया हो जाएगा।
जिस तरह का कल पन्ना प्रमुख सम्मेलन का कार्यक्रम ऊना में हमीरपुर संसदीय क्षेत्र का हुआ है, आज इस प्रकार का मुकेश अग्निहोत्री का बयान आया है, इसका मतलब यह है कि उस पन्ना प्रमुख सम्मेलन से मुकेश अग्निहोत्री समेत पूरी कांग्रेस डर गई है। रही बात राहुल और प्रियंका से डरने की, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है। पिछला 2009 14 का जो चुनाव था उसमें प्रियंका गांधी पूरी तरह से उस चुनाव में इन्वॉल्व रही हैं। तो उस समय यूपी में कांग्रेस को सिर्फ दो सीटें आई थी, उसके अलावा कुछ नहीं मिला था। उसके बाद यूपी का विधानसभा का चुनाव हुआ, हम सबको मालूम है कितनी सक्रियता के साथ श्रीमती प्रियंका वाड्रा उस चुनाव में सम्मिलित हुई थी, पूरा उनकी इन्वॉल्वमेंट रही थी। लेकिन उस पूरे चुनाव में कांग्रेस का क्या हशर हुआ था किसी से छिपा नहीं है। कल जिस प्रकार का सम्मेलन ऊना में हुआ है, कार्यकर्ता ने अपने दम पर वो एक ज़बरदस्त सम्मेलन किया है। पूरे देश का ये ऐतिहासिक कार्यकर्ता पन्ना प्रमुख सम्मेलन रहा है। आज पूरे प्रदेश में इसकी चर्चा हो रही है, पूरे देश में इसकी चर्चा हो रही है। और स्वयं पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी और पार्टी के हमारे संगठन महामंत्री रामलाल जी उस कार्यक्रम में आए थे, तो इस कार्यक्रम से वो बहुत ही प्रभावित होकर गए हैं। तो एक नया उदाहरण हिमाचल प्रदेश ने प्रस्तुत किया है, जिस प्रकार का पन्ना प्रमुख सम्मेलन हुआ है। और पार्टी की जो असली ताकत है इस पन्ना प्रमुख सम्मेलन से पूरे समाज को देखने को मिली है। और इस सम्मेलन का आने वाले चुनाव में पार्टी को जबरदस्त लाभ मिलने वाला है। पैंतीस हजार के आसपास कार्यकर्ता केवल एक ही पार्लियामेंट के आए हैं, तो अपने आप में ऐतिहासिक है। और अब इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं, जब ये पैंतीस हजार कार्यकर्ता अपने अपने पन्ना को संभालेगा, अपने अपने बूथ को संभालेगा, तो 50% जिसकी बात अमित शाह जी कर रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा वोट ये हमारे पन्ना प्रमुख पार्टी को दिलाएंगे। और इसी से कांग्रेस डरी हुई है।